आलू और प्याज के दाम छुए आस्मान जी हां ऐसा पहली बार हुआ है जब लगन आने के पहले आलू और प्याज के दामों में कोई कमी नहीं आई लोगों का कहना है कि इन दिनों में अक्सर आलू और प्याज के दाम गिर जाते थे लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ है यह सब बिचॉलियों के आलू और प्याज स्टॉक करने के कारण हो रहा है आपको बता दे कि आलू और प्याज निरसोई से बनाई दूरी सबजी मंडी में सबजी खरीदने आये रूची केशरवानी का कहना है कि प्याज और सब्याज की क्वालिटी तो खत्म हो ही गई है वही रेट आसमान चु रहे हैं बड़े बड़े लोग प्याज का स्टॉक कर लेते हैं और कहते हैं उपर से और रेट बढ़ा लेते हैं उन्होंने ये बताया कि सरकार जमा खुरी करने वाले लोगों पर लगातार कारवाई करने में जुटे हुई है और आने वाले समय में कमी देखने को मिलेगी और अगर हम लोगडाउन के अंदर हर सबजी बढ़िया से बढ़िया 10 से 15 रुपे में मिल रही थी लेकिन अब सभी सबजिया पर दाम बढ़ा दिया गया है कोई ऐसी सबजी नहीं है जिसका भाव 30 रुपे किलो से नीचे 60-70 रुपे किलो तक बिक रही है प्यास सबजी विक्रेता अमन सैनी का कहना है कि बढ़िया वाली प्यास 60-70 रुपे किलो बिक रही है आलू लाल वाली 45 रुपे प्रती किलो बिक रही है और सफेद वाली आलू 40 रुपे प्रती किलो बिक रही है उनका कहना था कि वो लोग भी क्या करें महंगा लाना पड़ता है तो महंगा बीचना पड़ता है देखे प्रताब गर्षे विशाल रावत की रिपोर्ट लगन शुरू होने से पहले सबजी मंडी में आलू और प्याज के दाम आस्मान छूने लगे हैं जिसकी वज़ा से आलू और प्याज खाने वाले लोगों के इस महंगी आलू और प्याज ने आसू निकाल दिया है सबजी मंडी में सबजी विक्रताओ का कहना है कि प्याज के पैदावार में कोई कमी नहीं है लेकिन बिचौलिये प्याज को खेद से सीधे मंडी तक नहीं आने दे रहे हैं आलू और प्याज तो बिचौलिये ने स्टॉक कर लिया है जिसकी वज़ा से आलू और प्याज के दाम आस्मान छूरे है जहां ग्राहक एक किलो प्याज खरीदता था अब आधा कीलो से काम चला रहा है आलू प्याज के दाम बढ़ने की वज़़े से प्याज की खरीद में कमी आई लेकिन इस बार बिचौलिये की वज़़े से आलू और प्याज के दाम बढ़ गए है पहली बार ऐसा हुआ है कि जब लगन सुरू होने से कुछ दिन है इससे पहली बार आलू और प्याज के दामों में इतना उच्छाल देखा गया है वेज या नॉन वेज दोनों ही तरह के खाने की धालियों में प्यास नहीं इसी तरह सबजियों में स्वार बढ़ाने के लिए आलू और प्याज का सबजिब बनाने का प्रयोग बड़ी मात्रा में होता है लेकिन इस बार आलू और प्याज के दामों में जो पुछ दाल आया है उससे आम ग्रहडी रसोई में प्याज से दूरी बना दिया लेकिन आलू और प्याज फुटकर रेट में 60 से 70 वहीं आलू के दाम 40 से 45 रुपे पती किलो के भाव दिक रही है बाहर से नहीं आ रही है प्याज प्रताबगर में सबजी मंडी में प्याज के बढ़ते दाम के दिये फुटकर दुकानदारों 80 के सरवानी का कहना है कि अभी बाहर से प्याज नहीं आ रही है लेकिन लगन में प्याज के दाम कभी नहीं बढ़ते थे यह पहली बार है जब प्याज के दाम 60 रुपे किलो आलो और केप 40-45 रुपे कर विक रही है वही मंडी में मौजो सबजी खरीदार अनिल इसे मुनाफ़ा खोरी से जोड़ कर देख रहे हैं स्थानिय स्थर पर बड़ी पैपारी आलो और प्याज का स्टॉक किये गए है जिसका खामियाजा आम नागरी को उठाना पड़ रहा है जो लोग 2-3 किलो आलो प्याज भरीते थे अब वह मात्रा आधा किलो प्याज ही दे रहे हैं वहीं इस मुलाफा खोरी में सरकार की भी विली भगत बताई जा रही है इस बारे में यहां के क्रेता विक्रेता ग्राहको का क्या कहना है आईए देखते हैं इसने पार आलो और प्याज के दाम काति बड़ुक्री हुए कितने सब्सक्राइब पर इसका फरक प्रण प्रण आए लेकिन देखिए हमारे विचार से तो देश की सुरक्षा जालता ज़रूरी है और हमारे जो सरकार है यूठी की वो फ्री जरा से कारवाई कर रहे हैं सामानों को डंप कर लेते हैं बाजार में मार्केट में आने नहीं देते हैं तो मेरा ऐसो लोगों से अनुरोध है कि सामान को डंप करके ना रखे और बाजार में आने दे वे आप खरीद ले जा रहे हैंगे? यहां ले जा रहे हैं तो पहले क्या पिछा है खरीते थे और आप क्या इस इच्छा हो थे और प्रीट करेंगे? मेरे थो आप बसवाई में कोई बार्क नहीं बड़ा आप का नाप क्या है? दुशी के तरवारी वार चैश की दाम लगता है और अब तो पर तरह देना पाइले से गानजें फिफ्टी परचाइड्य ने खबद कर भी आगा जो आदमी तो किली ओवाला एक लिओब प्रेदा आगा एख अच्छार आगा उसाद के लिए प्र fifty five-sharita रिखिए अच्छी व्या किम्स ए रहा है, आलो भी सफीज चाले होने के समवगरा नहीं तो आपते पयार काक की अब पयार प्यार कियो जयार लिए इसब बहुत में मातर की विद्वार पटार । अब आप अब आप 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 प्याज गाएगा तब ही शब्सका होगा दो इस बार कासी के से बाँ इस बार आप आप नए अब रोलत रतार पर पिष्ण घंगर कुछ्पटाया आप नोगारी हो रही है जुशा पिए रही है, इस वाले खा जा रहा है, वो लुटतर बार्ट रहा है, लुटतर बजानी हो रही है, दब दम करके रहे हैं, आमे महीं देते हैं, राक कर लेगे, इस दाब है रश्का चाहर है, पहले किसना आप बालु प्यास अलिकते थी और अब क्यास प्यास बन दे जितने महांगाई हो रही है अलू काते हैं तो पहले तो रिकार बिखाते हैं अब बना करें चाहिए चाहिए रोज़ार हो